हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज की रेसिपी है kheer की रेसिपी नवरात्रि स्पेशल। ये है सामक चावल या समा राइस की kheer.
Hello friends, welcome to my channel friends, मैं संगीता। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा विद बेल आइकन। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है। चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, मलाईदार रबड़ीदार kheer के लिए मैंने लिया है आधा कप सामक चावल या समा के चावल भी बोलते हैं इसे। तो इसे हम दो से तीन पानी तक धो लेंगे अच्छे से, साफ़ पानी आने तक। और ये आधा कप चार से पाँच लोगों के लिए सफिशिएंट है। आप कम बनाना चाहते हैं या ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो उसके अकॉर्डिंगली। अब एक कढ़ाई या पैन गरम करेंगे, उसमें एक चम्मच घी डालेंगे। इसमें हम अपने पसंद के ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करेंगे। तो इसमें थोड़े काजू लिए हैं, थोड़े से बादाम लिए हैं, उसको हल्का ब्राउन होने तक भून लेंगे। भुने हुए मेवे डालने से kheer या सेवई आप जो भी बना रहे हैं मीठे, उसमें भुने हुए जो मेवे डालेंगे तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा बजाय कि कच्चा डालने के। अब ये जो बचे हुए घी है उसमें हम भिगाए हुए चावल डाल देंगे। तो ये kheer फ्रेंड्स बहुत ही जल्दी बन जाती है। अब इसे बहुत ही लो फ्लेम पे हमें फ्राई करना है, लाल होने तक फ्राई नहीं करना है, बस इसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाए उतना फ्राई करना है। और एक पतीले पे मैंने एक लीटर दूध को काफ़ी देर तक बॉईल कर लिया था, तो इससे दूध भी गाढ़ा हो जाता है और उसके ऊपर एक मलाई सी जम जाती है। तो धीरे धीरे मैंने एक लीटर दूध दो बार करके मैंने डाल दिया और साथ में उसकी मलाई भी डाल दी है। तो इससे हमारा जो kheer बनेगा वो मलाईदार हो जाएगी और जो साइडों में ऐसे चिपकते हैं kheer उसे भी हम खुरच कर निकालेंगे। तो बहुत ही जल्दी हमारी ये kheer बनकर तैयार हो जाती है। और फ्रेंड्स जो हमने मेवे फ्राई किए थे वो भी डाल देंगे कट करके, और किशमिश भी डाल दिया है। किशमिश ये होममेड किशमिश है। साथ में केसर के कुछ धागे, इलायची, दो इलायची कूट कर हमने डाल दिया है। पाउडर भी आप डाल सकते हैं। तो इसे देखिए बहुत ही अच्छी सी kheer तैयार है, बिल्कुल बहुत ही जल्दी बन जाती है। पंद्रह मिनट या बीस मिनट लगेंगे अगर आपने लो फ्लेम पे पकाया है तो। चीनी हमने आधा कप डाली है, अपने अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं, आप जितना मीठा खाना चाहते हैं। बिल्कुल मलाईदार रबड़ीदार kheer बिल्कुल तैयार है, सामक चावल की kheer. तो चलिए इसे जिस भी बर्तन में हमें निकालना है वो निकाल लेंगे सर्विंग बाउल में। तो देखिए कितनी अच्छी मलाईदार kheer लग रही है गाढ़ी। अब इस kheer को कुछ कटे हुए पिस्ता से ऊपर से गार्निश कर लेंगे या डेकोरेट कर लेंगे। आप अपनी मनपसंद ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर सकते हैं या ऐसे भी रहने दे सकते हैं, क्योंकि अंदर हमने काफ़ी ऑलरेडी पहले से ही ड्राई फ्रूट डाल रखा है।
तो अब आइए इसे एक अच्छा लुक देने के लिए, रॉयल लुक देने के लिए इसमें चांदी का वर्क ऊपर से लगा लेंगे। ये आपकी इच्छा है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही सुंदर सी टेस्टी केसर के फ्लेवर वाली सामक राइस की खीर बनकर तैयार है, रबड़ीदार मलाईदार खीर। तो इस नवरात्रि व्रत पे आप इस खीर को एंजॉय कर सकते हैं अपने घर पर। तो फ्रेंड्स, अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.